सो, हो चुकी है आपकी NEET की एग्जाम खत्म और आप सभी को इंतजार होगा आपके मार्क्स कैलकुलेट करने का। लेकिन आप देखोगे यूट्यूब पे हर जगह पे आपको पूरा डिटेल्ड Analysis हर एक क्वेश्चन का कराया जा रहा है, जिसमें आपका चार से पांच घंटा ऐसे ही लग जाता है। इसीलिए मैं तुषार पटेल आप सभी के लिए वो सोल्यूशन दे रहा हूं आपको, जिससे आप अपने आंसर्स को यूं तुरंत दस मिनट में चेक कर पाओ। वैसे मैं ट्राई करूंगा कि उसके पहले ही खत्म हो जाए, लेकिन आज आपको यहां पे मैं Physics के हर एक क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा ताकि आप तुरंत मैच कर पाओ और अब भी आंसर बता पाओ। और इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बता भी पाओ कि कितना आपका स्कोर हो रहा है। एनी which ways, चलिए let's get started. This is going to be a very quick session जहां पे हम सारे क्वेश्चन के आंसर देखने वाले हैं, क्विक क्विक क्विक। ठीक है, यहां पे सबसे पहला क्वेश्चन जो था आपका, उसका आंसर बनता है question number one, answer is ten. यहां पे next question is about monochromatic source of light, इसका correct answer is option number two, the bright fringe जो सेंटर में होगी वो ब्राइट व्हाइट होगी, बाकी सारी कलर्ड होगी। Then आप ये पूरी रिएक्शन सॉल्व करते हो तो आपका आंसर आ जाता है यहां पर 286 as mass number and 81 as a atomic number. फिर आप इसको जरा बराबर से कनेक्ट करो, डायमैग्नेटिक को सेकंड वाला हो जाएगा, इस तरह से करोगे तो ये ऑप्शन नंबर डी जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ए का टू, बी का थ्री और डी का सी का जो है और ये फोर और डी का ये वन, इस तरह से आपका ये ऑप्शन नंबर फोर दिख रहा है। ठीक है, let's go for the next one. यहाँ पे हमारे पास अगला सवाल है, इसको सॉल्व किए बिना आंसर आ जाता है टू और ये रहा two microfarad. Let's go for the next one. इसमें आपको पता है potential at every point is same, तो potential difference is zero, option number three. यहाँ पे हमारे पास ये तो भाई और नॉर से हमने एंड बनाया ना, सो इसीलिए and is the correct answer, option number three. Then यहाँ आप देखोगे तो रिफ्लेक्टेड लाइट जो होती है वो पोलराइज्ड होती है और हमारी रिफ्रैक्टेड लाइट पार्शियली पोलराइज्ड होती है, ऑप्शन नंबर थ्री। Then यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको दिख रहा है ये सब कुछ, आप आराम से फॉर्मूला लगाओ और आपका आंसर आ जाएगा 4.4 milli tesla. Then will go ahead, यहाँ पे आपको थोड़ा सा लगाना पड़ेगा right hand thumb rule Lenz law के हिसाब से और आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा A B and D C, ये दोनों कॉइल के करंट के डायरेक्शन। Then आपको यहाँ पे मोमेंटम कंजर्वेशन बोला इनइलास्टिक कोलिजन में, correct answer is going to be two is to one, ठीक है, क्योंकि बॉडी मर्ज हो जाती है। Then ये आपके पास में पूरा क्वेश्चन है जहां पे आपको सिर्फ इतना देखना था कि फॉर्मूला आपका रॉन्ग हो चुका है, इसीलिए reason is wrong, assertion is correct, तो assertion is true but reason is false. Then we'll go for the next question. Here we have another beautiful question. आपको I निकालना है, फिर V is equal to IR कर दो, चार इंटू दो, तो answer comes out to be eight volt. ठीक है, टर्मिनल वोल्टेज बताना था इसमें करेक्ट आंसर। वैसे मैं आपको बोलूंगा डायरेक्शन के साथ देखोगे तो acceleration is vector quantity and radial acceleration का डायरेक्शन कंटिन्यूअसली चेंज होता है, इसीलिए ऑप्शन नंबर थ्री।
फिर यहाँ आपको लैम्बडा के साथ पूछता तो ऐसा ग्राफ होता, लेकिन आपको वन अपॉन लैम्बडा के साथ एनर्जी का पूछ लिया, that is why they are directly proportional. Option number three is the correct answer. Let's go ahead. यहाँ पे आप सभी को बढ़िया सवाल से सॉल्व करके आपका आंसर आता है रूट ऑफ फाइव बाई टू। दो बार आपको लगाना पड़ेगा स्नेल्स लॉ, आंसर आ जाएगा। Here we have highest point जो होता है वो सबसे फास्टेस्ट होता है, तो correct answer is this option number one. Let's go ahead. यहाँ थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है, इसके लिए आपको पूछा है ये प्रोसेस जो है वहां पे वॉल्यूम कांस्टेंट, तो करेक्ट आंसर इज जीरो, क्योंकि वहां तो आपका कोई भी वर्क डन होने ही नहीं वाला है। Let's go for the next question. Here we have ideal transformer. भाई रेशियो उल्टा कर दे, क्योंकि यहाँ number of turns, turns ratio से आंसर आएगा सीधा two is to one. Let's go ahead. इसका करेक्ट आंसर आप देखोगे तो T into two pi R करोगे 19.8 आ जाएगा। Then will go ahead maximum elongation, बढ़िया सवाल है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन करोगे चार एम एम एलॉन्गेशन आ जाएगा, डेल्टा एल का वैल्यू। यहाँ पे मैं आपको बोल दिया gravitation acceleration due to gravity निकालना है, less than four will be the correct answer, so three point nine two. Will go ahead. ये है आपका वर्नियर कैलिपर या स्क्रू गेज, दोनों में से एक आता है, इस बार वर्नियर कैलिपर पूछा है। सो ये आपका करेक्ट आंसर है one upon hundred into N plus one. Let's go ahead. आपको पता है एटम्स तो वैसे न्यूट्रल होते हैं और ये सारे स्टेटमेंट इजी है, ओपन स्पेक्ट्रम भी करते हैं, तो both one and two are correct, ये इनकरेक्ट नहीं है, करेक्ट है, तो ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। Then will go ahead, इसमें आपको पहले कंबाइन कर दो फिर अलग कर दो और आप आंसर निकालोगे। Option number B is the six newton is going to be the force between A and B. यहाँ पे एंगल के साथ तो एंगल का ही यूनिट मैच हो जाता है, तो इसीलिए आप बोलोगे कि ऑप्शन नंबर फोर। बाकी स्ट्रेन भी डायमेंशनलेस है, एंगल्स भी डायमेंशनलेस होते हैं। I M by twelve L square directly answer आ जाता है, तो option number D will be the, मतलब fourth option eight point five centimetre will be the length of the rod. आपको पता है आईवी कैरेक्टरिस्टिक फोर्थ क्वाड्रेंट में ही होती है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर की वजह से थोड़ी ना होता है, इसीलिए correct answer option A is first is correct but second is incorrect, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर। यहाँ पे आप सभी को क्वेश्चन नंबर 29 में आप देखोगे यहाँ पे resistance of the final combination 52, पहले सीरीज में कनेक्ट कर लो 50 हो जाएगा, पैरेलल वाले का दो होगा, दोनों को वापस सीरीज में 52। फिर यहाँ पे आप कंपेयर करो एम्पलीट्यूड इज 5, वो तो सिंपल सा दिख रहा है, और इसको ओमेगा से कंपेयर कर दोगे तो टाइम पीरियड 2 सेकंड आ जाएगा, option number one. Then will go ahead, आप यहाँ पे देखो सब स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन फोटोन थोड़ी ना पॉजिटिव चार्ज वाला होता है, तो इसलिए वही नहीं है, सॉरी, तो इसीलिए ये करेक्ट आंसर है। बाकी डी वाला ये जो ई है ना वही आपका रॉन्ग स्टेटमेंट है, बाकी सारे स्टेटमेंट करेक्ट है। यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में सेट कर दो, मतलब पहली सबके सबसे हाईएस्ट वेवलेंथ, उससे कम, उससे कम, उससे कम, तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में <laughs> सेट कर दो, तो आपका correct answer will be option number one. आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से मैच हो जाएगा, decreasing order of the wavelength set करना है। Then आपको यहाँ बी का बी बार कर देना है, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर टू। यहाँ पे आप देखोगे इसमें फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और टाइम पीरियड का फॉर्मूला लगा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा option number one two eight zero pi square. Then will go ahead, आपको यहाँ पे डबल कर दोगे ओमेगा तो टेंशन भी तो चार गुना हो जाएगा, tension is M omega square R, omega के स्क्वायर से प्रोपोर्शनल है।
Then यहाँ पे आपका correct answer is 15 to ten raise to 3 newton for compressive force. बढ़िया सवाल था ये। आप इसमें देखोगे तो only this option is correct, क्योंकि यहीं पे फॉरवर्ड बायस बन रहा है, इसमें कंफ्यूज मत होना, इसमें बैटरी उल्टी लगाई है, ठीक है, सो 3 is wrong. यहाँ पे अ स्मॉल टेलीस्कोप, बढ़िया सवाल है, एफ अपॉन एफ ई कर दीजिएगा। Correct answer is going to be option number first 28, उसका यहाँ पे मैग्नीफाइंग पावर 28 दिया है। Then will go ahead, हमारा सवाल है आयरन बार वाला, आपको इसमें कंफ्यूजन हो सकता है 60 डिग्री वाला, लेकिन 120 डिग्री लेके करिएगा तो आंसर आ जाएगा एम बाई टू, ठीक है, 120 डिग्री से करेक्ट आंसर आएगा। इसमें आप कैलकुलेट करोगे correct answer is going to be 0.93। सीधा सीधा सवाल है, I O is equal to V O upon X L, X C capacitor था। फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन, टू हीटर्स, बढ़िया सवाल, यहाँ पे आपका correct answer is two is to nine, ये रेशियो में आपको पावर का रेशियो मिलेगा सीरीज और पैरेलल का। Then will go ahead, और मास ऑफ द बॉब, ये सब बढ़िया है, T is directly to root of L, हमने इसका डिटेल सोल्यूशन भी किया है। Option number 1 is the correct answer. Then यहाँ पे बाय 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 लाइट की प्रॉपर्टी के बारे में सवाल है, ऐसा सवाल पूछते हैं क्या नीट में। चलो यहाँ पे आपका correct answer is option number 3, क्योंकि वो एसेलरेटेड चार्ज से निकलती है, इसलिए थर्ड स्टेटमेंट is wrong और इसीलिए वही हमारा करेक्ट आंसर है। Then will go over here, आप देखोगे यहाँ पे सारी चीजें तो आपको पता चलेगा कि first option is the only option which is correct, ठीक है, क्योंकि बाकी सब में वो रॉन्ग हो जाता है। इसमें आपको वीटी ग्राफ है, increasing velocity positive acceleration, decreasing velocity negative acceleration, option number 2 is the correct answer. So यहाँ पे से पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, बढ़िया सवाल, बढ़िया सवाल, यहाँ पे option number 1 is the correct answer, ठीक है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट करंट है ना, डिस्प्लेसमेंट करंट सेम डायरेक्शन में ही होता है। इसमें आप डायमेंशंस इक्वेट करोगे तो ये फर्स्ट इक्वेशन में आप अल्फा और बीटा का डायमेंशन डाल दो, टाइम का टाइम का यूनिट डाल दो, अल्फा बीटा का यूनिट डाल दो, answer is going to be dimensionless. बस आप सारे को एफ से इक्वेट कर देना, बहुत आसान है, वैसे मुझे बताना चाहिए नहीं आपको। इस केस में correct answer is going to be option number 1, A C और ए, ए सी और ई, ये तीन इक्वेशंस जो है वो सही है क्योंकि वो तीनों रिलेटेड भी आपस में। आपको यहाँ पे correct answer is going to be option number 3, P one will be greater than P two will be greater than P three, P one बड़ा है, पी टू उससे छोटा है और पी थ्री उससे छोटा है, ठीक है, इस तरह से। एंड लास्ट क्वेश्चन, इसमें कंफ्यूजन हो सकता है, आपको लगता है करेक्ट आंसर ये है, लेकिन correct answer is this five by six, क्योंकि ग्राउंड और हाइट पे दोनों पे देखना है। सो, मैंने ये सेशन को 8 मिनट 22 सेकंड में खत्म कर दिया है। I hope कि आप सभी को बढ़िया लगा ये सेशन, और इसी तरह से आप सभी को हमने तहे दिल से पूरी मेहनत करवाई है आपकी नीट की एग्जाम के लिए। आपके कितने स्कोर हो रहे हैं जरूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, लेकिन कम स्कोर पे बिल्कुल मायूस मत होइएगा, ये तो सिर्फ एक हिस्सा है आपकी बड़ी जिंदगी का। बाबू मोशाय, जिंदगी बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। चलो bye bye, see you, take care, love you all.